वाले ट्रेडिंग सेशन में silver में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। लास्ट क्लोजिंग प्राइस इकहत्तर हज़ार छः सौ के आसपास आ रहा है। काफ़ी अच्छी यहाँ पे बाइंग बॉटम से देखने को मिला। लगभग लगभग 66 के आसपास ये डाउन साइड आया था और वहाँ से अच्छी रिकवरी के बाद एक साइडवे कंसोलिडेशन में ट्रेड हो रहा है। तो आने वाले दिनों में क्या अगेन बाई की पोजीशन बनाना चाहिए या इस लेवल से सेल की पोजीशन बना सकते हैं, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर टेक्निकल बेस के ऊपर बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले मैं जो एनालिसिस बता रहा हूँ silver मेगा के ऊपर mcx का बता रहा हूँ, उसके बाद यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ डॉलर इंडेक्स का भी एनालिसिस बताने वाला हूँ। रही बात फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड किया जाता है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। One of the best Telegram channel है, ऑलरेडी यहाँ पे अठारह हज़ार मेंबर ऐड हो चुके हैं। बिल्कुल लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कर ज्वाइन कर लीजिए। अगेन आपको कोई भी इशू आ रहा है तो nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। आ, बात करेंगे इकहत्तर हज़ार छः सौ, तो गोल्ड के कंपेयर टू देखोगे तो silver में उतना बाइंग देखने को नहीं मिला जितना आपको गोल्ड में बाइंग देखने को मिला। अभी बात करूंगा सबसे बड़ा टॉप और लेटेस्ट टॉप की बात करेंगे और उसके बेस के ऊपर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। इससे एक आपको आइडिया आ जाएगा कि अभी तक क्या हो चुका है और आने वाले दिनों में क्या प्रोबेबिलिटी बन सकती है। तो अब सबसे हाईएस्ट टॉप की बात करूंगा, इस साल का निकल के आ रहा है अठहत्तर हज़ार के आसपास। जब इसने अठहत्तर हज़ार सेवेंटी एट के आसपास इसने हाई किया था, फिर एक शार्प सेलिंग आया और ये शार्प सेलिंग लगभग लगभग सत्तर हज़ार तक आते हुए देखने को मिला। तो ये जो गिरावट है वो लगभग लगभग आठ हज़ार पॉइंट की गिरावट आपको यहाँ पे देखने को मिला था। उसके बाद एक रिकवरी देखने को मिला, सेम रिकवरी लगभग लगभग आठ हज़ार पॉइंट की रिकवरी सेम लेवल्स के पास गया, लेकिन इसको ब्रेकआउट नहीं किया। उसके बाद इस आठ हज़ार रैली के बाद अगेन जो गिरावट आई वो लगभग लगभग दस हज़ार पॉइंट की गिरावट आपको यहाँ पे देखने को मिला और लगभग लगभग 66 के आसपास इसने लो किया और 66 के बाद अभी रिकवरी देखने को मिला और अभी ये साइडवे जोन में ट्रेड कर रहा है। तो अभी जो लेवल्स निकल के आ रहा है ये क्रूशियल लेवल होने वाला है। क्यों? क्योंकि इसने तीन बार ऐसे हुआ, एक दो तीन और ये चौथी बार ऐसे हुआ जहां पे इसने अपने हाई के पास गया लेकिन इसको ब्रेकआउट नहीं किया। और ये फोर्थ टाइम ऐसे हो सकता है जो इसको ब्रेकआउट करे तो कम से कम मैं यहाँ से जो रैली पकड़ता हूँ तो कम से कम इसको 80 से लेके 82 तक रैली आपको नॉन स्टॉप देखने को मिल सकती है। क्यों मिल सकती है? क्योंकि ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर एक दो तीन चार बार ऐसे हुआ, इसको ब्रेकआउट नहीं किया। अब यहाँ पे हम डबल कंफर्मेशन कैसे लेंगे, तो डबल कंफर्मेशन देख लीजिए। ये जो मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ किया, इसको कलर में चेंज करता हूँ, ब्लू की जगह यहाँ पे ग्रीन में मैं कर देता हूँ, तो आपको एक आइडिया आ जाएगा कि इस हॉरिजॉन्टल लाइन के बेस के ऊपर दो बार ऐसे हुआ, यहाँ पे एक बार टच किया था फिर गिरावट, यहाँ पे एक बार टच किया फिर गिरावट। इसको ये ब्रेकआउट करता है तिहत्तर हज़ार पाँच सौ का लेवल से ब्रेकआउट करता है। तो आने वाले दिनों में बहुत बढ़िया ये बॉटम बन जाएगा और आने वाले दिनों में नेक्स्ट रैली बयासी हज़ार तक आपको देखने को मिलेगा। तो कोई यहाँ पे silver में अभी जो बाइंग पे बैठे तो मेरे हिसाब से पोजीशन आप एग्जिट कर सकते हो, और नहीं करना चाहते तो वेट कर लीजिए, आने वाले दिनों में ये ब्रेकआउट जरूर करेगा। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको एग्जिट करने के लिए, क्योंकि काफ़ी दिन से एक साइडवे जोन में ट्रेड हो रहा है, किसी को नहीं पता कि यहाँ से मार्केट नहीं जाएगा कि यहाँ से ब्रेकआउट करेगा। तो मेरे हिसाब से तिहत्तर हज़ार पाँच सौ के ऊपर ये ज़बरदस्त ब्रेकआउट है, ये जो ब्रेकआउट है तो कम से कम आपको जो रैली मिलेगी नॉन स्टॉप पाँच हज़ार पॉइंट की मिलेगी और अपसाइड की उसके बाद थोड़ा बहुत करेक्शन आके कम से कम अस्सी हज़ार का एक हाई लगते हुए आपको silver में देखने को मिलने वाला है। अभी किस बेस के ऊपर बताया वो भी मैंने यहाँ पे टेक्निकल बेस के ऊपर समझाने की कोशिश किया है कि यहाँ पे डबल टॉप लग चुका है और डबल टॉप के बाद बढ़िया से रैली आपको मिल सकती है। अभी बात करेंगे यहाँ पे सपोर्ट कहाँ पे बनता है, तो सपोर्ट के लिए बनता है सत्तर हज़ार पाँच सौ का। तो जब ये तिहत्तर हज़ार पाँच सौ के ऊपर ब्रेकआउट देगा और टारगेट आपके लिए अस्सी हज़ार रहेगा तो स्टॉप लॉस आपके लिए क्या रहेगा, सत्तर हज़ार पाँच सौ का क्या रहेगा, स्टॉप लॉस रहेगा। तो सत्तर हज़ार पाँच सौ के नीचे जब तक जाता नहीं है तब तक आपको अभी फ्रेश सेल की पोजीशन नहीं बनाना है। इसलिए नहीं बनाना है क्योंकि इस रेंज के अंदर देखोगे तो पूरा हफ्ता हो गया एक जोन में ट्रेड कर रहा है। अभी ये प्रोबेबिलिटी ब्रेकआउट की बनती है। आने वाले दिनों में ये जो टारगेट रहेंगे कम से कम अस्सी हज़ार से लेके बयासी हज़ार टारगेट रहेंगे, लेकिन सत्तर हज़ार पाँच सौ के नीचे भी सस्टेन करता है तो अगेन आप सेल की भी पोजीशन प्रेफर कर सकते हो। और डाउन साइड में जो छोटा टारगेट रहेगा दो हज़ार पॉइंट का वो रहेगा सिक्सटी एट का टारगेट के साथ पोजीशन आप टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड कर सकते हो। लेकिन अभी बहुत लोग सेल में फंसे होंगे, वो कहाँ पे एवरेज कर सकते हैं, तो उनके लिए एवरेज का लेवल्स रहेगा 78 से लेके 80 का रेंज, ये एवरेजिंग कॉस्ट रहेगा। अपसाइड में जाता है और आप लॉस में पोजीशन एग्जिट नहीं करना चाहते, आप कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो, अपने लॉस को एवरेजिंग करना चाहते हो, तो आपके लिए ये 78 से लेके 80 का जो रेंज है ये आपके लिए क्या रहेगा, एवरेजिंग कॉस्ट रहेगा। तो फ्रेश बाय करने के लिए one of the best breakout है तिहत्तर हज़ार पाँच सौ का, और यहाँ से अभी बाय करके बैठे होंगे तो उनके लिए जो स्टॉप लॉस है वो सत्तर हज़ार पाँच सौ के स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन आप यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। बात करेंगे यहाँ से अभी आने वाले दिनों में यहाँ से कोई यहाँ पे डॉलर में ट्रेड करना चाहता है तो डॉलर के लिए one of the best level है ट्वेंटी थ्री पॉइंट यहाँ पे six zero, twenty three point seven zero का one of the best breakout बनेगा। ये जो ब्रेकआउट देगा तो कम से कम आपको 25 तक भी आपको silver जाते हुए देखने को मिलने वाला है। लेकिन ध्यान में रखना ये लेवल ब्रेकआउट करने के बाद आपके लिए जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा यहाँ पे twenty two point three zero। तो twenty two point three zero के नीचे सस्टेन करता है तो फिर आप सेल की पोजीशन प्रेफर कर सकते हो। तब तक आपको सेल की पोजीशन नहीं बनाना है, मतलब नहीं बनाना है, क्योंकि इस जोन में पिछले बार भी ट्रेड हुआ था फिर गिरावट, और अभी भी ट्रेड हो रहा है और फिर गिरावट प्रोबेबिलिटी बन सकती है। इसका मतलब ये नहीं कि मैंने बाई लेवल दिया तो आपको बाई पे बैठना है, मैंने बाई के लिए प्रॉपर स्टॉप लॉस भी दिया हुआ है, एम सिक्स का भी दिया और डॉलर का भी यहाँ पे बाई का स्टॉप लॉस दिया। क्यों दिया उसके पीछे की वजह, पिछले बार का जो बैक हिस्ट्री चेक करोगे तो इसी जोन में मार्केट ने बहुत शार्प सेलिंग आया था, तो अभी प्रोबेबिलिटी बाई साइड बनती है। 25 के टारगेट के लिए पोजीशन होल्ड करिए, 22.40 का क्या लगा दीजिए स्टॉप लॉस के साथ आप पोजीशन बाई साइड होल्ड कर सकते हो। फ्रेश बाय के लिए आपको 23.70 के ऊपर बाय की पोजीशन आप प्रेफर कर सकते हो। मेरे हिसाब से silver में, silver के कंपेयर टू गोल्ड बहुत स्ट्रांग है और गोल्ड में डॉलर इंडेक्स बहुत स्ट्रांग है, उसकी वजह से आपको एक silver के अंदर भी बाइंग देखने को मिल सकता है। तो कंप्लीट जानकारी मैंने silver के ऊपर बताने की कोशिश की। आप फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की।
डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लीजिए। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड किया जाता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।